बारत बाता की मोदी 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 अब सब लोग बेच जाए जब बेच जाए आदरने गुमान सिंग डामर इसेत्र के सांसाथ सक्रिया मैं कहूंगी कि हमारी सस्कृति नी बंडी हमारी सस्कृति नो डुपटो हमारी सस्कृति नो तीर कमाजे स्वागत करेंगे प्रविन जी भाई सापी आये और हमारे आदिवाची समाजनी सस्कृति थी हमारे स्रत्य आदन ये प्रदान मंत्री जी का स्वागत और मंत्र करें बंटी पेरा कर अरे किसाद संबन निदी किस ने दी स्वास्तलाप किस ने दिया गरीबों को जुजवला योजना में चूला किस ने दिया हरहरा मादी हरहरा मादी हर यह अगर गल्रे बंग अझना में अगर्वाभि यह अगर्व स्वा रतलाम के स्रदेश सांसत जी गुमान सिंग डावर जी से निवेदन करूंगी कि आदर्निय नरेंद्र मोदी जी के सम्मान में स्वागत भाशन से संबोधित करें आईए भारत माता की भारत माता की बाबा देव की गाणी काजल माता की सावन माता की बदा भायों बक्तोनें बक्तानियों पदान राम राम आज हमार वस्मा हमारा देश नो परदान मंत्री आज पूरी दुनिया न सब्तो ताकत वर नेता तमारती मलबा हारू आज जबा मा आयो से यह हमारे हारू बहुत खुशी निवाद से सब्बे बेहे हाथी त्यालिव अगाणी स्वागत करो जे राग मन्स पर उपस्थित हमारे पर्त्यासी भाय कलसिंग जी भावर बाय विल संह जी बुरिया अमारे बानु जी भुरिया कि अपना आजादी ना पीछोतर वर्स होई गया ताहूदी आदिवाश्यों नी कहीने इज़त नी करी कांगरे से हमुन हमेशा इंद्यराम राख्या बेज़त नी करी यह पेलखी वकत से कि हमारा आदिवाश्यों नी इज़त भार्ती जन्ता पार्टे नी सरकार बने और हमारा देश में परदान मंत्री श्रीमान हमारा परमादर नी नरंदर मोधी भाय बने यह पेलखी वकत आज़त हमुआरी इज़त करें 15 नवंबर जन जाते गोरव दिवस करें और हमारा करें करें तो मुन एक वार रजू बताड़ों कि हमारा देश नी राश्पति बनावी हमारी ब्यान दुर्वदी मुर्दो आदिवासी से तीने पेलखी वकत आदिवासी काम बनावान काम करें तो हमारी भारती जन्ता पार्टे आपना मध्य प्रदेश नो राजपार तेजी था काम करें आपड़ा पोरियान भनावा हरू एक लवादार सुधाल है जन्ता ती जिला माँ अपड़ा मेडिकल कालेश कोल है वन धन के इंडर कोल है यह भी तमाम योदियान योदनाय लावे और जो हमुन कांग्रेस है हमारा हाथे करीब साट पेशट परे हुते अन्याय के रियो अन हमारा अधिकारति हमळा सेता के ओ एवो आपना देश lou नेता जिनए अपना देश मा समाजिक रांती करते दे जिने आपना देश मां आर्थी क्रांती करते दे इवर मोदी जि wavelengths हमारा वसमा से मुनमाग दरसंदे हैं आपड़ा जीला मागा गणि मोटी एक भीमारी है हती शिकल सेल फूरा मध्य प्रतेश मां सबसा पेलकर आपड़ा जीला माँ सीकल सेल नहीं मीटारवाने वात करें तिरह मोधी भाइये करें आपड़ा ज beetरा ने हमारी बिहनुन鹂 मझब देश में परदान मंत्रिय के रिए हैज जो गरीब कलियान अन्योजनार है यह जो हमोना आपना मुफत मा राशन मले रहे हुआ ज़ब वाना करीब तीन अजार तीस परिवाद थीन लाग तीस अजार परिवाने और अमारी मुफत मा अनमली रियो हमार कहीनों भायन भुके इन मिजनवा देवा आज हमारे जन धन खाता खोले और एक एक पाईसो आपणा गरिब ना भायना खाता खुदा जाए पेलको कांग्रेस नो एक परदान मंत्री है तो राजिव गांदी तीने के देलू गूंद दिल्ली था एक रुपिय मोखलो और जाबा तक आउता आउता त्यों पंद्रा पईसारी जाए पिश्यासी पईसा यह हता कांग्रेस ना लोग खाई जाता पर आज हमारा मोदी भाई परदान मंत्री मोदी जी करें जो आज हमारा पेलका जोबाग योजनाम जो हमारे अलिरासपुर जाबा ना वन ना गाउं होता हुआ कि भारत माता की भारत माता की मुझे तुरंत उठना इसलिए पड़ा क्योंकि हेलिकॉप्टर बात में चलेगा नहीं आगे के कारकम्बरे अटक जाएंगे वैसे हमारे आपके इस्थानी भाषा में सुनने का मुझे भी बड़ा मजा आ रहा था लेकिन मुश्खिल था समय का समस्या थी भारत माता की, भारत माता की, बाबा डुंगर देव की, बदा भाईने राम राम, केम जो बजा, मजा माँ, आए, आमने जाब माईएट लें, आम लागे, के गेर आयाएची है, राजा जबु भील, और क्रांति भील, चंद्र सेखर आजात की, इस कुंड भूमी का, मैं स्रध्धा पुर्वक बंदन करता हूं, जाबवा, अली राजपूर, एमपी, गुजरात और राज़तान की, एक प्रकारते संगम स्थली है, भाषा, बोली, खानपान, रहेंसेन, सब कुछ एक जैसा है, और मुझे तो जब संगठन का काम करता था, याने एक परिवारों से बरसों बरसों तक नाता रहा, और आज, कई लोगों से मिलने का मोका भी मिला, जाबवा, अली राजपूर के, हर दोर का, साक्षी रहने का मुझे आउसर मिला है, जब भी यहां आता हूँ, तो पुरानी यादे ताजा होना बहुत स्वाबाविक भी है, और इसलिए, आज MP विदान सबाई चुनाव के लिए, क्योंकि कल शाम को प्रचार अभियान समापत होने वाला है, और मैं कल चुनाव अभियान छोड़ करके, जारखन बगवान बिर्शा मुंडा की, जन्मस्थली पे जाने वाला हूँ, कल उनके जन्मजेंती पर स्रद्दा सुमन अरपित करने के लिए जाने वाला हूँ, और इसलिए, मद्यप्रदेश के वर्तमान चुनाव में, एक प्रकारते मेरी आखरी सभा है, और मुझे अच्छा लगा, कि मेरे अपने घर में ही मेरी आखरी सभा हो रही है, यहां से मुझे इंदोर में रोड़शो के लिए जाना है, लेकिन सभा यही मेरी आखरी है, और मुझे भी सभास है, कि मेरी आखरी सभा, चुनाव नतिजों में, नंबर बन बन जानी चाहिए, बना दोगे ना, बना दोगे ना, और मैं देख रहा हूँ, यहां जित्रे लोग है, उससे साए दोगुणा लोग बाहर खड़े हैं, हेलिकॉप्टर के पास, जिस तरह का माहोल इस बार पूरे मद्ध प्रदेश में देख रहा हूँ, साप शाप नजर आ रहा है, कि जनता जनारदन की गारंटी है, कि कमल खिलने वाला है, और मैं नजर देख रहा हूँ, कॉंग्रेस इस चुनाव में, कहीं टक्कर में नजर नहीं आ रही है, इसलिए कॉंग्रेस मद्ध प्रदेश में, एक बहुत बड़ी शर्म नाख हार की तरफ बढ़ रही है, 17 नवेंबर को मद्ध प्रदेश के लोग विकास को चुनेंगे, भाजपा को चुनेंगे, कॉंग्रेस के पंजे को मिलेगी करारिहार, एमपी चुनेगा, भाजपा बार बार, मेरे परिवार जनों, यहां इस खेत्र के लोगों का, गुजरात में इतना आना जाना है, इतनी रिष्टेदारी है, वहां कुछ महिने पहले ही चुना हुए है, आपने देखा है, कि अंबाजी से लेकर उमरगाम तक, पूरे आदिवासी पट्टे में, यह दाहो दो, चुटाहो देपुरो, सारा, आप तो जानते हैं सब, पूरे आदिवासी पट्टे में, कॉंग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया, आदिवासी समाज ने, कॉंग्रेस को पूरी तरह से नकार कर रखा हुआ है, बेश की जनता जान गई है, मद्दप्रदेश की जनता जान गई है, मेरा एक एक आदिवासी परिवार जान गया है, कॉंग्रेस आई, कॉंग्रेस ने हमेशा आदिवासी समाज को केवल, वोट बैंक के रुप में ही देखा है, जबकि डबल इंजिन सरकार ने, हर प्रकार से आदिवासी समाज का जीवन बदलने के लिए, निरंतर काम किया है, आप राजस्तान में भी आते जाते रहते हैं, वहाँ पी आदिवासी समाज कॉंग्रेस से भड़का हुआ है, मैं मद्य प्रदेश और छत्रिश गड़के पी अनेक आदिवासी साथियों से बीते कुछ समय में मिल चुका हूँ, हर तरप कॉंग्रेस के विरोत गन गोर गुशा और भाजपा पर अभूत पुर्व उत्सा दिखाई दे रहा है, मेरे परिवार जनों, कॉंग्रेस पर आदिवासियों के गुशे और भाजपा पर आदिवासियों के भरोसे के कुछ ठोस कारण है, जब तक कॉंग्रेस सत्ता में थी, तब तक आदिवासियों क्छेत्रों से, पिछडे ख्षेत्रों से, सिरफ भुख मरी की खबरे आती थी, कुपोशिद बच्चों की तश्विर आती थी, कॉंग्रेस के नेतां गरीबों की जोपड़ी में जाकर फोटों खिचवाते थे, दस-दस कैमरा वालों को ले कर गए जाते थे, तश्विर चमकाते थे, उनकी गरीबी दिखाते थे, उनकी बेहाली दिखाते थे, और एक बार फोटों चमक गई खुद की, फिर उन आदिवासी परिवारों को भूल जाते थे, ये ड्रामा, नाना ने भी किया, दादी ने भी किया, पिता ने भी किया, साम ने किया, यही काम किया, जिन बच्चों को कॉंग्रेस के राज में सही पोशन नसिब नहीं था, वो बच्चे कॉंग्रेस नेताओं की तस्वीरे सजाने के काम आते थे, ये बात करते हुए भी मेरे दिल में बहुत दर्द होता है, पीड़ा होती है, लेकिन सच्चाई बताना जरूरी है, इस तरह की मानसिक्ता रखने वाली कॉंग्रेस, क्या कभी गरीब का, किसी आदिवासी का भला कर सकती थी? भला कर सकती थी? पूरी ताकत से बताओ ना, भला कर सकती थी क्या? क्या हम उन पर भरोजा कर सकते हैं? क्या हमारी गरीबी उनके फोटो के लिए है क्या? इसी सोच के साथ, दसकों तक, हमारे आदिवासी भाई भैन, हाशिये पर रहें, गरीब आदिवास्यों के साथ हो रहा है, अन्या है, अगर जारी रहता, तो भारत कभी आगे नहीं बढ़ सकता था, इसलिए 2014 में आपने मुझे देश की जिम्मेदारी दी, तो मैंने संकल पलिया, सबका साथ, सबका विकास, भाजपा ने वंचीतों को वरियता दी, जो समाज के आखरी छोर पर छुटे हुए थे, हमने उन्हें सच्ची और सर्वोच्च प्रात्विक्ता दी, उन्हें कभी किसी से नहीं पूछा था, जिनकी किसी ने परवा नहीं की थी, ये मोदी है, उन सब की परवा करता है, मैं तो जिन्दगी कि मैं कई वर्ष मुझे आदिवासी भाईयों के बीच काम करने का मोका मिला है, बर्षों तक मैं बस मैं दाहो दौरी सारे बेल्ट में आया करता था, ये कॉंग्रेस की सरकारे थी, तब क्या होता था, वो आते थे, फिर कहते थे, कि सरकार ने योजना बनाई है, आपको बैंक का लोन मिलेगा, इतना लोन मिलेगा, तो इतनी मुर्गी आएगी, इतनी मुर्गी आएगी, तो इतने अंडे होगे, इतने अंडे, फिर इतनी मुर्गी, फिर इतने अंडे, फिर इतनी मुर्गी, कभी कभी बोल दे तेरे कड़कनात का नाम भी और वो बिचारा आदिवाजी भी बोल सुच समझा तक अच्छा है यार पैसे का लोन मिल रहा है पांच-दस मुर्गी मिल जाएगी अंडे होगे दिरे-दिरे विस्तार होगा अंडे भी बेचेंगे, मुर्गी भी बेचेगी बच्चों का भला होगा और वो बिचारा इस भरो से लोन ले लेता था और शाम को ही अभी तो मुर्गी गर पहुँची है शाम को ही लाल लाइट वाली गाड़ी आ जाती थी गर के बार कैसे हो, मुर्गी तो बहुत अच्छी है तो पूछ्था था साब कहाँ से निकले थे, नहीं बोले निकला था लेकिन अब राद देर हो गही तो बोला सोच यही रो अच्छा तो पर भोजन कर लीजीए वह मुर्गी नहीं नहीं आई ए दो उसी रात साफ हो जाती थी हफ्ते के बाद दूसरा नेता या बाबू आ जाता था दो मुर्गी और चली जाती थी बेचारा मेरा अधिवासी एक भी अंडा आने से पहले मुर्गी चली जाती थी वो कर्चदार बन जाता था यही खेल चलता था चलता था कर नहीं चलता था यही ठगी चलती थी कि नहीं चलती थी भाई यो बेनो हम जो भी काम करते हैं ने पक्का करते हैं पक के इरादे से करते हैं अब आप देखिये जबMPovid आया, Corona आया कितनी बहेंकर बीमारी आई दुनिया भरते हम टीवी में देखते हैं लोग मर रहे हैं मर रहे हैं अस्पताल में डेड़ बोड़ी पड़े हुए हैं यही हाल था गाउं गाउं डर लगता था एक गाउं वाला दूसरे गाउं वाला को घुशने नहीं देता था परिवार में भी कोई किसी को मिलता नहीं था ऐसे हाल थे हमारे जांपवा के दाहों के बच्चे जो शहरों में काम करने गए थे वो भी पैदल चल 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 करें वापिस आ गए थे चारों तरप चिंतां का दिन था वो याद है ना ऐसा लग रहा था गरीब का क्या होगा मेरे आदिवासी भाई बेहनों का क्या होगा तब मोदी ने तै किया मैं गरीब के घर में चूला बुझने नहीं दूंगा मैं गरीब के बच्चों को भूखा सोने नहीं दूंगा मैं गरीब मां के आँख में आँसु आने नहीं दूंगा और तम मैंने देश के 80 करोर लोगों को मुप्तराशन दाने की योजना चला लिए मुप्तराशन मिलता है कि नहीं मिलता है मिलता है कि नहीं मिलता है आज भी मिलता है और डिसम्बर महिने तक भी मिलने वाला है लेकिन मोदी ने मन बना लिया है जिस से मेरे इन परिवार जनों का भला हो मैंने तो मन बना लिया है मैंने संकल्ब भी कर लिया है कि डिसेंबर में योजना पूरी हो रही हैं लेकिन मैं इसे और पांच साल के लिए आगे बढ़ाऊंगा ताकि आपको मुप्त राशन मिलता रहे आपके घर का चूला जलता रहे और अनाज के लिए जो खर्चा होता है वो बच जाएगा उन पैसों से और जीवन के और कामों के लिए उप्योग होगा आज आपके इस बेटे ने मुप्त राशन मुप्त टिका करान मुप्त इलाज की व्यवस्ता की है इसका बहुत बड़ा लाब आदिवाद्सी परिवारों को हो रहा है अब मैंने निश्य किया है और आपके आशिरवाद रहेंगे ने पांच साल इसको जालू रखूंगा तो और पांच वर्थ जारी रहेगा अब तो MP भाजपाने भी संकल्प दिया है कि दाल, तेल और चीनी पर भी रियायत दी जाएगी मेरे भाईयों और बहनों मोदी ने आपके लिए एक काम पक्का कर दिया है आप काम के लिए जाबवा से कहीं और जाए गुजराच जाए, राज़तान जाए, महराकर जाए केरल जाए, तमिलनाडू जाए पंजाब जाए, कहीं पर भी जाए आपका जो राशनकार है जो बना यहाँ पर है आप जहाँ जाओगे उसी दाशनकार से आपको मुप्त राशन भी मिलता रहेगा मेरे परिवार जनो पिछले काफी समय से देश में यह चर्चा होती है कि आखिर मोदी को देश की नारी शक्ती हमारी माताए बहने उनका अशिरवाद इतना कैसे मिलता है अब उनकी नीन खराब हो गई है माताए बहने मुझे इतना अशिरवाद देती है इस बात का जबाब गाउ देहात में मौझोद हमारी माताए बहने बेटिया ही देती है जिन संकटों से वो पीडी दरपीडी गुजरती थी उस चिंता से मुक्त करने का काम उनका भाई उनका बेटा ये मौधी ने किया है आजकल हम कितने ही वीडियो देखते हैं जिसमें हमारी बहने खुद कह रही है पकास आवास दिया मौधी ने पका आवास दिया ज़रा जोड से बोले से पता चले पका आवास दिया मुप्त इलाज दिया साउचालाई बनवाया घर में नल से जल बिजली का कनेक्शन बैंक में खाता खाते में पैसा स्वारोजगार के लाखो कलो रुपिया बेटियों को किस ने दिये खेत में काम करने वाली मद्दूर बेहनों के लिए पैंशन ही हो ज़ना किसने शुरू की विधान सबाव और लोग सबाव में बेटियों के लिए तो फिर कॉंग्रेस को वोट क्यों दे आज MP का हर परिवार माताय बेने खुद कह रही है मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरी होने की गारंटी मेरे परिवार जनो अभी तिन दिन पहले ही पूरे देश ने दिपावली मनाई है घर घर दिये जलाए है आपने देखा है कुछ दिये ऐसे होते है जिसमें एक बाती होती है आपने ते दिवेट के हैं न वही कुछ दिये ऐसे होते है जिन में दो दो बातियां एक साथ जलाई जाती है जब एक बाती वाला दिया जलता है तो उसी हिसाब से अंधेरा दूर कर पाता है जब दो बाती वाला दिया जलता है तो और ज्यादा रोश्णी फैलाता है अंधेरा और ज़्यादा हटाता है यही तो डबल इंजिन की सरकार में होता है एक तरफ केंद्र की भाजपा सरकार और दूसरी तरफ राज्य की भाजपा सरकार डबल इंजिन की ताकत बना देती है यहाँ MP में भी हम डबल इंजीन की सरकार का डबल फाइदा देख रहे हैं केंद्र की भाजपा सरकार गर्बवती माताओं बहनों को PM मात्रु वंदना योजना के तैद हजारों रुपिये दे रही है यहाँ की भाजपा सरकार लाडली बहना और लाडली लक्ष्मी योजना से बहनें और बेटियों को और आर्थिक मदद दे रही है केंद्रे की भाजपा सरकार आदिवासिक शेत्रों में एक लव्य आवासिये विद्याले खोल रही है यहां की भाजपा सरकार भी आदिवासिक शेत्रों में नए स्कूल बना रही है MP भाजपा ने संकल पलिया है कि केजी से लेकर PG तक बेटियों को मुप्त सिक्षा दी जाएगी आदिवासिक शेत्रों में कम से कम एक मेडिकल कॉलेज खोलने का संकल पर भी जुरूर पिरा किया जाएगा और हमारी गारंटी की ताकत दूर नहीं है आप थोड़ा थोड़े पात दाहोद हुआईए दाहोद में मेडिकल कॉलेज है कि नहीं है आपके पड़ोस में बनाई नर्सिंग कॉलेज मेडिकल कॉलेज सब कुछ क्यों मोदी है तो मुम्किन है यहां भी यहां भी होके रहेगा साथ्यों केंद्र सरकार ने पहले मुप्त गैस कनेक्शन दिया और अब गैस सिलेंडर पांच सो रुपिय तक सस्ता किया है MP भाजपाने बहनों को इसमें भी और अधिक राहत देने का संकल्प लिया है वन उपजों के अधिक दाम मिले इसके लिए केंद्र सरकार नब्बे से अधिक वन उपजों को MSP के दाइरे में लाई केंद्र सरकार ने ही वन धन योजना शुरू की आज आदिवासी परिवारों के लाखों साथियों को इससे रोजगार मिल रहा है अब MP भाजपा ने संकल्प लिया है कि 4000 रुपे प्रति बोरा तेंदू पत्ता खरिदेगे ये भाजपा की केंद्र सरकार ही है जो छोटे किसानों के लिए PM किसान सम्मान निजी लेकर आई है यहां की भाजपा सरकार ने इस मदद को दो गुना यानि 12,000 रुपे कर दिया है केंद्र की भाजपा सरकार ने धान और गईहूं के MSP को लागत को डेड़ गुना किया अब MP भाजपा का संकल्प है कि गेहूं 2700 रुपिये और धान 3100 रुपिये प्रती क्विंटल खरीजा जाएगा दिल्ली से मैं आपके लिए जो कुछ भी करता हूँ उसे यहां की भाजपा सरकार कुछ ने कुछ जोडती है उसका विस्तार देती है और तेजी से आप तक पहुँचाती है यह डबल इंजिन सरकार का डबल फाइला होता है लेकिन आपको सावधान रहना है जहां जहां कॉंग्रेस की सरकार है वहां कॉंग्रेस की पूरी उर्जा उनका एक ही काम बत जाता है मोदी जो कर रहा है उसको रोको मोदी की होजनाओं को आगे मत जाने दो अपने राज्य का नुक्सान हो जाए तो होने दो लेकिन भारत सरकार कोई भी काम लेकर के आए है मत करो अरे तुमारी राजनिति तुमारे घर रहने दो तो यह लोगों का नुक्षान क्यों करते हो, यह प्रकार के खेल क्यों खेलते हो, आर इसले भाईयों, कॉंग्रेस सुधरने वाली नहीं है, उसको तो घर रखना, उसके वापिस रहो वहीं रहो, वापिस आऊ मत, यही करना पड़े, करोगे ना, पक्का करोगे, मेरे परिवा जाबवा को आदिवासी हस्तसिल्प और हद करगा उद्योगों के लिए भी जाना जाता है हम तो पदमस्री देते ने तो भी यहां के लोगों को ढूंडते हैं यहां के हमारी बहने बांश के शांदार उत्पाद गुडिया मन के उसके गहने और ऐसी अनेक सजावटी चीजे बनाती है अब मुझे बताईए यह काम आपने मोदी के प्रदा मंतरी बनने के बाद शुरू किया था क्या यह काम पहले भी होता था अगर नहीं होता था आपके पूरवजों को भी आता था लेकिन जब कॉंगरेस दरकार थी तब भी इस काम में हजारों परिवार जुटे थे क्याने इतने लोग होने के बाद भी हजारों वर्सों से ऐसी शिल्पी ऐसे हमारे विश्व कर्मा साथी सेवा दे रहे हैं लेकिन यह मोदी है जो ऐसे हर परिवार का जीवन बदलने के लिए पहली बार पीएम विश्व कर्मा योजना लेकर आया इस योजना के तहट हर कारिगर हर शिल्पी को आज की आदुनिक ट्रेनिंग भारत सरकार देगी हमारे कारिगरों को ट्रेनिंग के दोरन पैसा भी मिलेगा इस पर केंदर सरकार तेरा हजार करोड रुपे खर्च करने जा रही है मेरे परिवार जनो मालवा की कहावत है पगपग रोटी डगडग नीर है नहीं याद है कही गए भूल गए पगपग रोटी डगडग नीर इस कहावत को जमीन पर उतारने का काम भी भाजपाही कर रही है कॉंग्रेट ने दसकों तक देश में सरकारे चलाई है लेकिन कॉंग्रेट न तो सिंचाई की परियापता सुविदा बना पाई और नहीं पीने का पानी सुलब कर पाई यहाँ भाजपा सरकार ने ही मान नर्वदा का पानी अनेक छेत्रों में पहुँचाया है नर्वदा, जाबवा, पेटलावत, ठानला, सरदारपूर, सुख्ष्म सिंचाई परियोजना पर तेज गती से काम चल रहा है इस पर भाजपा सरकार डेड़ हजार करूर रूपय से अधिक खर्च कर रही है माही सिंचाई योजना से भी अनेक गाउं को फाइदा हो रहा है भाजपा सरकार टपक सिंचाई और फब्वारा सिंचाई जैसे आधुनिक तक्निक के लिए किसानों को मदद दे रही है यह हमारा संकल्प है हमने हर खेत और हर गर तक पानी पहुचाने के अपना मिशन बनाया है आधेश के कौने कौने में अमृत सरोवर बनाए जा रहे हैं यहां भी अनेक अनृत सरोवर बनाएगे हैं मुझे खुशी है कि जाभवाजलिय के लगवग एक लाग परिवारों के घर पाइप से पानी पहुच चुका है यह भी मेरी गारंटी है कि मैं हर बहन के घर पाइप से पानी के स्विदा पहुचा के रहूंगा मेरे परिवार जरो जैसा मैंने पहले कहा इस चुनाव में ये मेरी आखरी जनसभा है कुछी महिनों बाद लोगसभा के भी चुना होने वाले हैं आप लोगोंने लोगसभा चुनाव में तो मोदी की जीत पक्किक करही पहले से रखी है लेकिन आपको यहां MP चुनाव में भी बाजपा को प्रचंड बहुमत से जीताना है आपका सपना ही मोदी का संकल्प है सबके सपने तभी साकार होंगे जब भारत माता अविक्सित होगी इसके लिए मद्द प्रदेश का अविक्सित होना बहुत आवश्यक है मद्द प्रदेश के तेज विकास की गारंटी कॉंग्रेस कता ही नहीं दे सकती कॉंग्रेस जहां जहां आई है वहां प्रस्टाचार बढ़ा है अपराद बढ़ा है उस रात की अर्थे बहुता चोपड हो गई है कॉंग्रेस आपके आकांच चाहोगी नहीं बलकि कुछ परिवारों के लालज को पूरा करने वाली पार्टी है दिल्ली हो या फिर MP कॉंग्रेस में सिर्फ और सिरफ निजी स्वार्थ सर्वों पर ही है इनको सिर्फ एक ही चिन्ता है कि तीन दिसवर के बार MP कॉंग्रेस पर किसके बेटे का कबजा होगा वो कपड़े फोड़ने में लगे हैं सरेयाम एक दूसरे के कपड़े फोड़ने में लगे हैं नेता कॉंग्रेस के कॉंग्रेस के देताओं को अपने अपने बेटों के भविश्की चिंता है जबकि भाजपा को आपके बेटे बेटियों की चिंता है इसलिए 17 नमंबर को पहले मतदान फीर जलपान जाबवा अली राजपू सहरीत पूरे मालवान निमार को पूरे एमपी को हर बूत पर कमल खिलाना है गर-गर जाएंगे गर-गर जाएंगे भाजपा की बात बताएंगे कैसे वोड़ देना समझाएंगे हर बूत से कमल खिलाएंगे मैं विशेश रुप से एमपी की हर माता बेहन बेटी से कहूंगा ये चुनाव आपका है सत्रा नमंबर को आपको ही नित्रुत्व करना है मुझे एमपी की हर मेहन बेटी पर पूरा भरोसा है यहां से अब गर जाएंगे लेकिन बैटना नहीं है कमल लेकर के घर-गर पहुंचना है पहुंचोगे हर बूत में कमल घिलेगा कॉंग्रेस साफ हो जाएगी बाजपा का जैजेकार हो जाएगा यह हमारे सभी उमिद्वार उनको आशिरवाद मिलेगा सब के सब जीतेंगे कॉंग्रेस का एक भी नहीं आएगा पक्का यह काम करेंगे अच्छा एक मेरा काम करेंगे मेरा नीजी काम है करेंगे चुनाव वाला काम नहीं है करोगे जरा जोड से बताओ तो बता चले करोगे सच्चे करोगे सच्चे मन से करोगे और पक्का करोगे अच्छा तो एक काम करना है गर गर जाना और कहना कि मोदी जी जाबवा आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम कहा है आपको जोहार भेजा है यतनी मेरी बात बता दोगे पक्का बता दोगे जब मेरा प्रणाम हर परिवार को पहुँचेगा न तो उस परिवार का मुझे आशिरवाद मिलेगा उस आशिरवाद से मुझे ताकत मिलेगी उस ताकत से लिए मैं ज़्यादा दोडूंगा आपकी भलाई के लिए दोडूंगा आपके बच्चों की भलाई के लिए दोडूंगा आपके गाउं के लिए दोडूंगा आपके समाज के लिए दोडूंगा और इसलिए मुझे आशिरवात से बहुत उर्जा मिलती है मेरे प्रणाम कहोगे गर गर जा करके कहोगे तो मुझे जुरूर नई उर्जा मिलेगी जो उर्जा नेरे देश के लिए काम लगाऊंगा मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद ज़िसांग्, ज़िसांग्! ज़िसांग्